नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। congress party के नेता Rahul Gandhi ने जिस तरीके से ब्रिटेन में भारत का अपमान किया है, उसको लेकर अब सदन में हंगामा बरपा हुआ है और BJP के तमाम सांसदों ने एक सुर में ये मांग की है कि Rahul Gandhi सदन और देश से माफी मांगे। साथ ही आपको बता दें, गिरिराज सिंह ने ये कहा है कि Rahul Gandhi पर देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए और इसी पूरे मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं अजय पत्रकार जी, उनसे बातचीत करेंगे। सर, सबसे पहले स्वागत है आपका। सर, मेरा सवाल ये है कि जिस तरीके से Rahul Gandhi ने ब्रिटेन में बयान दिया, अब उसमें सदन में ये मांग हो रही है कि Rahul Gandhi ना सिर्फ सदन से माफी मांगे बल्कि देशद्रोह का मुकदमा उन पर चलना चाहिए। क्या कहेंगे आप?
देखिए, जहाँ तक ये बात है तो राहुल सदन में माफ़ी मांगे ना माने मांगे, मगर उनको हिंदुस्तान की आवाम से हर सूरत में माफ़ी मांगनी चाहिए। ये Rahul Gandhi की पहली गलती नहीं है, इसके पहले भी Rahul Gandhi ने विदेश में इस तरह के बयान बाहर में दिए हैं। इन्हीं के जो सबसे खास थे उन्होंने भी एक बार बयान दिए थे, केरल के जो इनके वो थे उन्होंने बयान इस तरह से दिए थे। तो राहुल को तो इसमें आम जनता से, हिंदुस्तान के आवाम से माफ़ी मांगनी चाहिए। दूसरी बात, इन्होंने ऐसे वक्त बयान दिया है जब इंग्लैंड का प्राइम मिनिस्टर टोनी ब्लेयर ने खुद कहा है कि इंडियन इकोनॉमी बहुत स्ट्रांग है, इंडिया की आज पोजीशन पूरे वर्ल्ड में बहुत बढ़िया। टोनी ब्लेयर ने यहाँ तक कहा, वहाँ के parliament के पंद्रह सांसदों ने कहा है कि पहले दो लॉबियाँ थीं, रशिया और चाइ रशिया और अमेरिका, बीच में जो लॉबियाँ नहीं, अब जो लॉबी है वो अमेरिकन और चाइना चाइना लॉबी है। परंतु अब एक तीसरी लॉबी हो गई जिसमें सारे देश जाना चाहते हैं, जिसके साथ वो भारतीय लॉबी है। ऐसे वक्त Rahul Gandhi को संसद में खूब बुराई करनी चाहिए, BJP की करनी चाहिए, Modi जी की संसद में करें, वो हिंदुस्तान में करें, मगर बाहर जाके करते हैं तो ये एक देशद्रोह है, इसमें देशद्रोह का मुकदमा होना चाहिए। सुब्रमण्यम स्वामी चाइना पढ़ाने गए थे, उनके ऊपर संसद से उनकी सदस्यता पे उस पे हुआ, तमाम सांसदों पे हुआ, मगर बाहर जाकर के इस तरह से बोलना ये बेहद गलत है। इसमें निश्चित तौर पे कार्रवाई होना चाहिए, देशद्रोह का मुकदमा होना चाहिए। दूसरी
इस इस पूरे मामले पर खड़गे का बयान भी सामने आया है। वो ये कह रहे हैं कि Rahul Gandhi के बयान को तो गलत तरीके से तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। क्या आपको क्या लगता है, ऐसा है?
देखिए, मैं आपको बता दूं, खड़गे साहब एक बहुत सीनियर लीडर हैं और बहुत अच्छे लीडर हैं, इसलिए सोनिया जी इस मामले में बहुत सूझबूझ वाली महिला हैं कि उन्होंने एक अच्छे अर्थशास्त्री को आरबीआई के उसको प्राइम मिनिस्टर बना दिया। उन्होंने दस साल चला लिया, दस साल मनमोहन सिंह ने चला लिया, Rahul Gandhi नहीं चला सकते थे, सोनिया जी नहीं चला सकते। ऐसे सोनिया जी ने एक बड़े काबिल व्यक्ति को अध्यक्ष बनाया, इसमें कोई शक नहीं। वो पहले उसके राज्यसभा में भी रहे, लोकसभा में भी रहे, मुख्यमंत्री भी रहे, अच्छे व्यक्ति को बनाए। उनके सामने एक समस्या है, कि उन्होंने कहा मनमाने ढंग से देश चला रहे हैं Modi, तो वास्तव में Modi जी को भी खड़गे जी से पूछ के चलाना चाहिए। क्या खड़गे जी ये कहना चाह रहे हैं कि Modi अगर देश चलाएं तो उनसे पूछ करके चलाएं? Modi जी को उनकी बात मानना चाहिए। मैं खड़गे जी सुझाव तो दें, मैं खड़गे जी के सामने मुसीबत ये है कि जिस घर पे वो रह रहे हैं उस घर पे कर्नाटक पे उनकी बात नहीं मानी जाती है। आप लोगों ने उनके घर के किस्से सुने होंगे, खैर वो तो बात अलग रही। प्रदेश कर्नाटक Congress उनकी बात नहीं मानती, अपने मनमाने ढंग से करती है। दूसरा, उन्हें अध्यक्ष बना दिया गया और सोनिया जी जो हैं वो अध्यक्ष नहीं है। कल उन्होंने क्या किया, एकाएक ही प्रमोद तिवारी को वहाँ का उप, उप, उप नेता बना दिया सदन का, और वहाँ पे मैडम पाटिल को, रजनी पाटिल को बना दिया, वहाँ का विप का चेयरमैन बना दिया। तो आप देखिए सोनिया जी ने डायरेक्ट बना दिया, जबकि अध्यक्ष को बनाना चाहिए। उन्होंने ना अध्यक्ष से पूछा ना ही अध्यक्ष को इन्फॉर्म किया। तो खड़गे जी के सामने समस्या दो पार्टों के बीच में खड़गे जी पिस रहे हैं और उनका जो कहना है कि प्रधानमंत्री मनमाने ढंग से काम कर रहे हैं, वो स्पष्ट कहें कि नहीं Modi जी आप मुझसे पूछ करके काम कीजिए, वो स्पष्ट कहें। उनकी एक निराशा झलकती, यही निराशा Rahul Gandhi, Rahul Gandhi के सामने भी मुसीबत है। Rahul Gandhi इसके पहले ब्रिटिश गए थे, एक कंबोडियन, एक कंबोडियन लेडीज से और उसके बच्चे के लिए उनका नाम आया था। ऐसे राहुल बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। राहुल के लिए एक सेकंड सुनिए, तो राहुल के सामने उसमें भी राहुल को लोगों ने बदनाम करने की कोशिश की या जो भी हुआ हो, मगर ऐसा नहीं था कि राहुल का।
तो आखिर राहुल किसके इशारे पे कर रहे थे?
अब राहुल के सामने ये समस्या है ब्रिटेन में, एक तरफ उसका घर दूसरी तरफ मैं कदा, कोई दे मशविरा, ये पोजीशन है। एक तरफ उसका घर दूसरी तरफ मैं कदा। हालांकि राहुल इस बार वहाँ पे नहीं गए, पहले भी जहाँ तक नहीं गए थे। तो राहुल ने जो बयान दिया है वो बयान जो है वो निश्चित तौर पे गलत है। यही सब बातें, इतनी मेहनत करने वाला राहुल, जो सुबह से शाम तक कारों में लटक के चलने वाला, जाड़े में एक कमीज पहन करके कितनी बड़ी प्रैक्टिस उन्होंने की होगी, किस तरह के रसायन यूज़ किए होंगे उस समय, और राहुल को इतना सा बात उनके वजन को और उनको काफ़ी पीछे प्रधानमंत्री पद के लिए यही बातें उनको ले जाती हैं और राहुल को इसके लिए सोचना चाहिए।
अब मेरा सवाल ये है कि आपने Rahul Gandhi के लिए इतनी हमदर्दी जाहिर की है, लेकिन Rahul Gandhi अगर इतनी मुश्किलों में हैं तो वो किसकी वजह से हैं?
देखिए, मुझे डर ये लग रहा है, मुझे कभी-कभी जब राहुल का, का भविष्य हम देखते हैं, राहुल जब छोटे बच्चे थे कितने खूबसूरत थे, कितने वो अब दाढ़ी वाले पोजीशन, आज से 20 साल बाद क्या पोजीशन होगी, तो लोग कहते थे गंगा राम कुमारा रह गया। हमको बस दुख इस बात का है कि राहुल कहीं इन्हीं सब उनके कारण कुंवारा ना रह जाए, कि राहुल की जो पोजीशन है, राहुल को जिस तरह से दबाव है, राहुल वास्तव में अपने बयानों से चैन से नहीं बैठ पा रहे हैं। और राहुल की पोजीशन जब 20 साल के बाद हम देख रहे हैं, बुजुर्ग हैं, चूँकि जो स्थितियां हैं कि ममता बनर्जी भी, आज मैं आपको बता रहा हूँ खड़गे जी ने क्या किया, खड़गे जी ने विजय चौक से जुलूस निकाला, उसके बाद मीटिंग की, मीटिंग में आप समझ लीजिए टीएमसी के हर एक व्यक्ति ने मना कर दिया। खड़गे जी बेचारे फ़ोन करते रहे, आज राहुल के जी के यहाँ से भी फ़ोन गया ममता बनर्जी को, उनको सबको, मगर टीएमसी से कोई नहीं आया। और आपको बताना है जो आज उन्होंने मीटिंग की है उसमें पंद्रह दल आए, कुछ मेन दल नहीं आए और वो रिस्पांस खड़गे जी को नहीं मिला।
तो मेरा सवाल ये है कि अब फिर हम Rahul Gandhi की बात करेंगे, क्योंकि देशद्रोह का मुकदमा उन पर चलना चाहिए, मांग लगातार हो रही है और जिस तरीके के बयान दिए हैं, साफ तौर पर तमाम BJP के सांसद ये कह रहे हैं कि Rahul Gandhi या तो देश से माफी मांगे, सदन से माफी मांगे, लेकिन सदन में तो वो आते ही नहीं हैं। इसको लेकर आप क्या समझते हैं?
चलिए, आप ये कहना चाहते हैं, ये अफसोस की बात है, जब Congress में संकट का वक्त आता है तो ये ब्रिटेन निकल जाते हैं। ब्रिटेन क्यों निकल जाते हैं ये आज तक कोई नहीं जान पाया। अभी सोनिया जी की भी बीच में तबीयत खराब हुई थी, क्या बीमारी थी, बाहर गई थी, नहीं पता चल पाया। ये नेहरू खानदान का जो भी रहता है, नेहरू जी भी एक्सपायर हो गए, किस बीमारी से एक्सपायर हुए ये नहीं पता चला, जबकि बाद में सभी को पता चल गया क्या बीमारी थी। यही पोजीशन थी इंदिरा जी की। इंदिरा जी ने एक बानर सेना बनाई थी, फिडल कास्ट्रो उसमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करते थे देश की पॉलिसी में। अब मेन बात है जो आप राहुल का कहना है, अब नहीं, अब मैं कह ही बता ही दे रहा हूँ, राहुल ने ये पहली हरकत नहीं की है। इसके पहले भी जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे 2014 के इलेक्शन के पहले Rahul Gandhi ने जाकर के अजय माकन के साथ जाकर के एक सुप्रीम कोर्ट का आदेश हुआ था, जो Congress की कैबिनेट ने एक वो किया था कि दागी नेताओं के लिए, Rahul Gandhi ने तुरंत बहुत तेज़ी से उनके साथ गए। एकाएक प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत जल्दी बुलाई गई थी, मैं भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में था, मैं उसका विटनेस हूँ। और Rahul Gandhi ने क्या किया, एकदम से आए, उसको पढ़ा कि ये जो हमारी सरकार ने ये प्रस्ताव पारित किया है, मैं इसका खंडन करता हूँ, और उसके कैबिनेट के उसको उन्होंने फाड़ दिया था। तब मनमोहन सिंह बाहर थे, मनमोहन सिंह ने फ़ोन करके उनको मना किया, Rahul Gandhi नहीं माने। Rahul Gandhi ने मनमोहन सिंह, तब मनमोहन सिंह ने कहा कि मैं इंडिया आता हूँ, इंडिया आ करके कैबिनेट की मीटिंग बुला करके इस पर विचार करूँगा। और Rahul Gandhi ने ये फाड़ा, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बहुत गुस्से में उठ करके चले गए थे, जबकि उनको उनकी मम्मी ने, मनमोहन सिंह ने, सबने समझा। ये इनकी पहली वो नहीं रही, इसके पहले भी मैं आपको बता रहा हूँ, गोरखपुर में एक मीटिंग थी जिसमें जवाहरलाल नेहरू जी उसमें मीटिंग में थे। फिराक गोरखपुरी ने उन्हें एक पर्चा दिया जिसमें लिखा था कि आप ये बोल दें कि मेरे भी शुभकामनाओं से आप प्राइम मिनिस्टर बने। नेहरू जी ने उसको फाड़ा, उतर के चले गए, उसी वक्त आधा भाषण रोक दिया। उसके बाद नेहरू जी कभी फिराक गोरखपुरी के सामने नहीं आए, फिराक गोरखपुरी से कभी आंख नहीं मिलाते थे। इसके अलावा आपको बता रहा हूँ कि तेईस जून 1975 को इंदिरा गांधी ने फखरुद्दीन अली अहमद का एक लेटर फाड़ा था।
इंदिरा गांधी ने चौबीस तेईस को, फिर चौबीस को इस देश में इमरजेंसी लगाने के लिए दिया। और फखरुद्दीन अली अहमद ने एक अनुरोध किया था, उस लेटर को बुला भेजा कि इसको अमेंडमेंट करके, तो उस लेटर को फखरुद्दीन अली अहमद ने फाड़ा था और उसके बाद फखरुद्दीन अली अहमद को मजबूर किया गया साइन करने के लिए प्रेसिडेंट को। इसके अलावा मैं आपको बतला रहा हूँ कि इंदिरा गांधी ने भी एक बार नहीं कई बार लेटर फाड़े हैं। एक बार उनको parliament में एक मीटिंग के लिए, मैं उसका उल्लेख नहीं करना चाह रहा हूँ, तब उन्होंने लेटर फाड़ा था, सार्वजनिक रूप में फाड़ा था। एक बार की बात है कि जब उनको वहाँ पे राजर्षि टंडन जी जब नेहरू जी के समय बने उस समय उन्होंने फाड़ा था, मगर इस बात को दबा दिया गया था। यही सब बातें इंदिरा जी ने भी फाड़ा, सोनिया जी ने भी लेटर फाड़े, इन्होंने फाड़े। राजीव गांधी, Rahul Gandhi का ये पहला केस नहीं है। Rahul Gandhi के ऐसे पाँच छः मामले हैं जब वो, वो उसमें आ जाते हैं एक फ्रस्ट्रेशन में तो फाड़ देते हैं, मगर ये सदन में शोभा नहीं देता। अगर इन्होंने विदेश में दिया है इस तरह का भाषण तो निश्चित तौर पे हिंदुस्तान की आवाम से इनको माफ़ी मांगनी चाहिए। Rahul Gandhi को देश प्यार करता है, इसी देश के हैं, राजीव गांधी के लड़के हैं, मगर उनसे ये उम्मीद की जाती है विपक्ष का भूमिका निभाएं। इस देश में दूसरे भी विपक्ष के रहे हैं, अटल बिहारी वाजपेयी भी रहे, उन्होंने कभी कोई इस तरह की हरकत नहीं की। और भी विपक्ष में एक से एक लीडर रहे, उन्होंने कभी नहीं की है। आपको एक चीज़ और बतला दें, जब बोफोर्स वाला मामला हुआ था तो एक लेटर दिया गया था, तो उस उन्होंने दिया था, बीपी सिंह ने दिया था, उसको भी राजीव गांधी ने फाड़ा था। तो जहाँ तक ये बात है कि इसमें निश्चित तौर पे हिंदुस्तान की जनता से राहुल को माफ़ी मांग लेनी चाहिए, parliament में मांगे या ना मांगे।
आपने लेटर फाड़ने का जिक्र किया तो मेरा सवाल ये होगा कि एक तरफ आपने BJP के नेताओं को गिनाया कि कभी अटल बिहारी वाजपेयी ने ऐसा नहीं किया, लेकिन Congress की जो तमाम राजनीतिक चेहरे रहे हैं उन्होंने सबने लेटर फाड़े हैं। तो लेटर फाड़ने की जो राजनीति Congress ने की है, सदन में जिस तरीके से उनका रूप देखने को मिला है, क्या इसका खामियाजा जो है वही Congress को भुगतना पड़ रहा है और आने वाले वक्त में ये Congress के लिए कितना भारी पड़ने वाला है?
अब सुनिए, अगर आप लेटर फाड़ने की बात कर रही हैं, मुझे नहीं कहना चाहिए, मैं अफसोस के साथ कह रहा हूँ, उत्तर प्रदेश में एक ज़िले का एक राजा था जो सांसद थे, उन्होंने एक लेटर इंदिरा जी को दिया, वो लेटर फिरोज गांधी के हाथ में लग गया। फिरोज गांधी के जब हाथ में लगा तो उस उस लेटर को छीन के इंदिरा गांधी ने फाड़ दिया। उसके बाद फिरोज गांधी एक्सपायर हो गए। फिरोज गांधी के ड्राइवर ने अपने उस पर लिखा है कि वो कार से जा रही थी इंदिरा जी, उन्होंने इंदू इंदू करके चिल्लाया फिरोज गांधी ने, बाद में फिरोज गांधी मर गए। और लेटर की बात सुनिए, अगर आप लेटर की बात कर रहे हैं, हमें नहीं कहना चाहिए, मैं एक पत्रकार हैं, मगर कहना चाहिए कि इन बातों को नहीं उछालना चाहिए, मगर कहना पड़ रहा चूँकि आपने क्वेश्चन पूछा। सदन में मुद्रा को बचाया जा रहा था, जवाहरलाल नेहरू जी बचा रहे थे, उसने भारत में काफ़ी फ्रॉड किए थे। फिरोज़ गांधी ने उनके जांच की मांग की, कई मिलें धोखे से खरीद ली गई, बीआईसी के उसमें बहुत बड़ा ब्रिटिश इंड उसमें कॉरपोरेशन में काफ़ी बड़ा घपला हुआ। फिरोज़ गांधी ने बात की और फिरोज़ गांधी ने करके, फिरोज़ गांधी ने जो पहला लेटर दिया गया था वो parliament में फाड़ा गया था, दूसरा लेटर जब उन्होंने दिया तब parliament में फाड़ा गया। उसके बाद फिरोज़ गांधी ने व्यक्तिगत रूप से बोला, फिरोज़ गांधी को यह दर्द था, अब फिरोज़ गांधी की वजह से जांच हुई। उस समय पूरी Congress जो थी फिरोज़ गांधी के खिलाफ आ गई थी, मगर फिरोज़ गांधी एक सच्चा अच्छा हिंदुस्तानी था और उसने बात रखी थी। तो लेटर फाड़ने की बात है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इनके ख़ानदान की विशेषता रही या वो रही, इस ख़ानदान ने अच्छे भी काम किए, इंदिरा जी ने 71 में अच्छा काम किया है, मगर जो स्वयं भारत रत्न ने लिया ये गलत है। तो कई जगह ये रही है कि ये एक बादत रही है, ये एक इनकी अदा रही है कि लेटर को फाड़ देना, और Rahul Gandhi ने ये गलत किया है। Rahul Gandhi को हम किसी और चीज़ के लिए माफ़ी के लिए नहीं कह रहा हूँ, Rahul Gandhi ने जो वहाँ पे भारत की बुराई की है इसके लिए माफ़ी हिंदुस्तान की आवाम से करना होगा। उससे राहुल का वजन, राहुल का कद ऊंचा होगा, नीचा नहीं होगा।
तो अजय पत्रकार जी का ये साफ तौर पर कहना है कि Rahul Gandhi ने जो बयान दिया है उसके लिए उन पर कार्रवाई जरूर होनी चाहिए, क्योंकि ये सरासर देश का अपमान है और कहीं ना कहीं कई दफा Rahul Gandhi ने सदन का अपमान भी किया है, जिसके चलते उन्हें सजा मिलनी चाहिए। लेकिन Rahul Gandhi को इस तरह की जो हरकतें हैं वो छोड़ देनी चाहिए। अगर भारत का मुद्दा है तो भारत के सदन में आकर उन, उन्हें बोलना चाहिए, उन्हें अपने मुद्दों को रखना चाहिए।